चावल स्किन केयर में यूज होने वाला बहुत ही इफेक्टिव, बहुत ही पावरफुल इंग्रेडिएंट है एंड इसलिए बहुत सारे लोग स्किन केयर रूटीन के अंदर राइस वाटर का यूज करते हैं। लेकिन राइस वाटर को पूरी बॉडी पे अप्लाई करना डिफिकल्ट होता है और साथ ही राइस वाटर को स्टोर करना भी डिफिकल्ट होता है। अगर आप इसको फ्रिज में स्टोर करते हो तो आराम से सात से दस दिन तक रह जाएगा, लेकिन आप इसको बाहर स्टोर नहीं कर सकते। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ rice water cream, जिसका जो मेन इंग्रेडिएंट होगा वो होगा राइस वाटर। और इस क्रीम की खास बात यह रहेगी कि आप इस क्रीम को पूरी बॉडी के ऊपर अप्लाई कर सकते हो और एक क्रीम हंड्रेड परसेंट नेचुरल रहने वाली है और ये सभी स्किन टाइप के लिए सूटेबल रहेगी। और सबसे इंपॉर्टेंट सबसे खास बात कि क्रीम एक साल तक बिल्कुल भी खराब नहीं होगी। rice water cream बनाने के लिए आपको जरूरत पड़ेगी राइस वाटर की। तो सबसे पहले हम तैयार करते राइस वाटर। राइस वाटर बनाने के लिए आप यहाँ पे कोई भी तरह के चावल का यूज कर सकते हो। आपको यहाँ पे लेना है दो से तीन चम्मच खाने वाला चावल और चावल को सबसे पहले दो से तीन बार अच्छे पानी से वॉश कर ले, जिसकी वजह से जो चावल के अंदर इंप्योरिटीज थी, जो भी गंदगी थी, या अगर उसके अंदर कोई भी कीड़े वगैरह होंगे वो अच्छी तरह से साफ हो जाएंगे, निकल जाएंगे। दो से तीन बार राइस को वॉश करने के बाद आपको इसके अंदर डालना है पीने वाला पानी और पानी को डालने के बाद आपको राइस को एटलीस्ट बारह से पंद्रह घंटे तक छोड़ देना है। पंद्रह घंटे के बाद आप देख सकते हो जो हमारा राइस का पानी था वो हल्का सा मटमैला हो चुका है, मीन्स हल्का सा क्लाउडी हो चुका है। और इस टाइम पे आपको राइस को फिल्टर कर लेना है और जो पानी बचेगा ये हमारा तैयार हो गया राइस वाटर। और जो बचे हुए राइस थे आप उसको खाने के लिए यूज कर सकते हो। अभी राइस वाटर को आपको दो दिन तक ऐसे ही छोड़ देना है, जिसकी वजह से ये फर्मेट हो जाए। फर्मेट होने की वजह से इसकी जो प्रॉपर्टीज थी, इसके जो गुण थे वो कहीं गुना बढ़ जाएंगे। हम इसको यूज करेंगे दो दिन के बाद। अब जब भी कोई भी क्रीम बनाते हो तो उसके दो फेज होते हैं, एक होता है water phase और दूसरा होता है oil phase. Water phase के अंदर हम सारी वाटर से रिलेटेड चीजें ऐड करते हैं और ऑयल फेज के अंदर ऑयल, बटर और वैक्स को हम ऐड करते हैं। तो सबसे पहले हम प्रिपेयर करते हैं water phase. Water phase को प्रिपेयर करने के लिए आपको जरूरत पड़ेगी राइस वाटर की। अब उसके अंदर ऐड करेंगे Glycerin. दोनों को मिक्स करने के बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे Allantoin. Allantoin हमारे स्किन को बहुत ही ज्यादा स्मूथ बनाता है और साथ ही मॉइस्चर को लॉक करने का काम करता है। फिर इनको अच्छी तरह से मिक्स कर ले और उसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे Hyaluronic Acid. अगर आपके पास Hyaluronic Acid नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो।
Hyaluronic Acid ऐड करने के बाद आपको स्पेचुला से इसको बिल्कुल भी मिक्स नहीं करना है, अदरवाइज Hyaluronic Acid आपके स्पेचुला पे चिपक जाएगा।
Hyaluronic Acid को water phase में ऐड करने के बाद उसको एटलीस्ट पाँच से छः घंटे के लिए ऐसी छोड़ दे, जिसकी वजह से अच्छी तरह से फूल जाएगा और जो भी आपका water phase था वो पाँच से छः घंटे के बाद एक जेल फॉर्म के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा।
ये हमारा हो गया water phase. अब बात करते हैं ऑयल फेज की। ऑयल फेज बनाने के लिए आपको जरूरत पड़ेगी आलमंड ऑयल की। अगर आपके पास आलमंड ऑयल नहीं है तो आप यहाँ पे कोई भी लाइट वेट वाला ऑयल का यूज कर सकते हो। हम उसके अंदर ऐड करेंगे Olivem थाउजेंड, जो इमल्सीफाई है, जिसका काम रहेगा पानी एंड ऑयल को कंबाइन करना, दोनों को होल्ड करके रखना। अगर आपके पास Olivem थाउजेंड नहीं है तो आप यहाँ पे ई वैक्स का भी यूज कर सकते हो। उसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे Beeswax. ये हमारा रेडी हो गया ऑयल फेज। फिर दोनों फेज को डबल बॉयलर की मदद से इसको बॉयल करना पड़ेगा, इसको गर्म करना पड़ेगा। आपको इन दोनों फेज को तब तक गर्म करना है कि जो आपका वैक्स वाला पार्ट था, जो आपके ऑयल थे, वो अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए। दस मिनट के बाद आप देख सकते हो जो हमारा ऑयल फेस था वो पूरी तरह से मेल्ट हो चुका है। तो इस टाइम पे हम water phase के अंदर ऐड करेंगे ऑयल फेज, इसको अच्छी तरह से ब्लेंड करेंगे। जैसे जैसे दोनों ब्लेंड होते जाएंगे एक क्रीम फॉर्म के अंदर टर्न होता जाएगा और उसके बाद में इसको पूरी तरह से ठंडा कर लेंगे। जब ये क्रीम पूरी तरह से ठंडी हो जाएगी तो हम उसके अंदर ऐड करेंगे Preservative और Fragrance. मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप Fragrance की जगह पे यहाँ पे एसेंशियल ऑयल का यूज करें। मैंने यहाँ पे ऑरेंज एसेंशियल ऑयल का यूज किया है। एसेंशियल ऑयल का यूज करने की वजह से जो एसेंशियल ऑयल की जो प्रॉपर्टीज होगी, जो उसके गुण होंगे, आपकी स्किन को अच्छी तरह से मिल पाएंगे। इस क्रीम को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसको एयरटाइट कंटेनर के अंदर स्टोर कर ले। एक cream non sticky and non oily होती है, तो आप इसको कभी भी यूज कर सकते हो। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि इस क्रीम को आप रात को सोने से पहले अप्लाई करें। रात को हमारी स्किन रिपेयर होती है, हमारी स्किन हील होती है, जिसकी वजह से इस क्रीम को लगाने से आपको ज्यादा फायदे होंगे। इस क्रीम का यूज करने की वजह से आपकी स्किन को लाइट एंड ब्राइटन बनाएगा, आपके स्किन के ऊपर नेचुरली ग्लो को बढ़ाने का काम करेगा। अगर आपके स्किन के ऊपर दाग धब्बे हैं, पिगमेंटेशन है, डलनेस है, टेनिंग है, अनइवन टोन है, तो इसे इवन बनाएगा, आपकी स्किन को बेदाग क्रिस्टल क्लियर बनाने का काम करेगा। साथ ही आपकी स्किन को हाइड्रेट रखेगा, आपकी स्किन को बहुत ही ज्यादा स्मूथ बनाएगा। अगर आपके फेस के ऊपर एजिंग के सिम्टम्स दिख रहे हैं, अगर आपके फेस के ऊपर रिंकल्स है, फाइन लाइन्स है, तो उसको एक खत्म करेगा और साथ ही आपकी स्किन को बहुत ही ज्यादा टाइट एंड लचीली बनाएगा। मीन्स एक क्रीम एंटी एजिंग का भी काम करेगा। इस क्रीम को पांच साल से बच्चे से लेकर कोई भी उम्र की बड़ी व्यक्ति इसका यूज कर सकती है और इस क्रीम को लगाने से आपको कोई भी तरह के साइड इफेक्ट्स नहीं होने वाले। अगर आपको मेरी माहिती यूजफुल लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।